प्रदान मंत्री मोदी की मन का बात कारिक्रम जिसका अभी-अभी समापन हुआ और उसके बाद ये सीधी तस्वीर आप आयोध्या से देख रहे हैं प्रजिडेंशल ट्रेन है और राश्पती रामनाद कोविद आज आयोध्या पहुँच रहे हैं और रेल्वे स्टेशन पर उनकी अगवानी के लिए मुख्य मंत्री योगी आधितनात और राज्यपाल आनंदी बेन पटेल उपस्थित हैं कड़ी सुरक्षा और पूरी तैयारियों के साथ राश्पती रामनाद कोविद का स्वागत किया जा रहा है लखनाउ से प्रेजिदेंशल ट्रेन के माध्यम से आयोध्या पहुँचे हैं ट्रेन पहुँच चुकी है प्लाटफॉर्म पर खड़ी है और बस चन्द पलों बाद राश्पती रामनाद कोविद यहां से आगे राम लला के दर्शन के लिए जाने वाले हैं आयोध्या पहुच चुके है राश्पती रामनाद कोविद और यह देखे तस्वीर सीधा आपके स्क्रीन पर तो पहुच गए हैं राश्पती रामनाद कोविद आयोध्या और उनका स्वागत किया जा रहा है रेलबे स्टेशन पर खुद उनको रसीव करने के लिए उनकी अगवानी के लिए मुख्यमंत्री योगी आदितिनाथ और राज़िपाल आनंदी बेन पटेल पहुंचे हुए हैं अपनी पत्नी के साथ राम लला के दर्शन के लिए पहुँचे हैं राश्पती रामनाथ कोविद इसके अलावा कई और कारिक्रम भी आयोध्या में उनके हैं तो आयोध्या रेलवे स्टेशन से ये तस्वीर आप सीधे देख रहे हैं मुख्यमंत्री योगी आदितिनाथ ने स्वागत किया है राज़िपाल आनंदी बेन पटेल दोनों ही उनकी अगवानी के लिए मौजूद हैं और राशपती पहुँच गए हैं आयोध्या स्टेशन पर महामहिम का स्वागत इस वक्किया जा रहा है और यहां से सीधा वो रवाना होंगे मंदिर परिसर अभिबादन स्विकार कर रहे हैं सभी का राशपती तमाम अधिकारी वहाँ पर उपस्तित पुलिस और प्रशासन से जुड़े हुए आलाधिकारी वहाँ पर उपस्तित हैं जो कि इस पूरी व्यवस्ता इंतजाम जिनके जिम्मे हैं और प्रोटोकॉल के तहट जितने भी लोग वहाँ पर उपस्तित हैं वो सभी अब यहां से आगे बढ़ रहे हैं राश्पति और उनके पत्नी यहां से आगे मंदर परिसर पहुँचेंगे आयोध्या रेल्वे स्टेशन पर स्वागत किया जा रहा है राश्पति रामनात कोवित का वो सभी का अभिवादंस विकार कर रहे हैं उनके साथ यूपी के मुक्यमंत्री योगी आदतनात और राजिपाल आनंदी बेन पतेल रेल्वे स्टेशन से जो मंदर परिसर पहुँचने का रास्ता है जिस रूट से प्रेजिडेंट जाएंगे उसको पूरी तरह से सजाया सवारा गया है रंग रोगन से लेकर स्टाफ सफाई और एक भवे सजावत उसकी की गई है मुक्यमंत्री योगी आदतनात कुछ देर पहले ही पहुँचे हैं आयोध्या और अब राश्पती भी पहुँच चुके हैं सीएम योगी और राजपाल आनंदी बेन ने उनका स्वागत किया है आयोध्या में रामायन कॉनक्लेव का शुभारम करेंगे और कारिक्रम स्थल पर भी भवे सजावत की गई है जहां से रामायन कॉनक्लेव की शुरुवात होगी राशपती इसको अंक्लेव का शुभारम करेंगे हनुमान गड़ी में जाएंगे वहां पर दर्शन पूजन करेंगे राम लला के दर्शन करेंगे वरिक्षा रोपन का कारिक्रम भी उसके बाद वहां पर होगा और जहां मंदिर बन रहा है उस जगा को भी देखेंगे राशपती वायोधिया रेल्वेस्टेशन पर बहां महिं का स्वागत किया जा रहा है भवे तरीकी से सजाए गया है वो प्लाटपॉर्म रेल्वेस्टेशन और यहां से जो पूरा रास्ता है मंदिर परिसर तक उसे खास तोर पर तयार किया गया है प्रेजिडेंट के स्वागत के लिए चार दिन के यूपी दौरे पर है महा महिफ और आज उसका अंतिम दिन है अपने दौरे के अंतिम यानी चौथे दिन वोय उध्या पहुंचे हैं और रवाना हो रहे है अब रास्ता है पूरिया योध्या में आज रक्षा के कड़े इंतिजाम हैं मुख्यमंत्री यहां पर हैं देश के राष्टपती यहां पर हैं और यह लाइब तस्वीरे इस वक्त आप स्क्रीन पर देख रहे थे और सीम योगी ने पहुँचकर पूरा जायजा सीम योगी ने लिया था उसके बाद वो पहुँचे रेलवे स्टेशन और यहां पर पर प्रेजिडेंट का स्वागत किया गया सीम योगी ने उनको अंग देख रहे थे